राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे दो बुढ़ियाओं के कार्तिक स्नान की कहानी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। एक गांव में एक बुढ़िया रहती थी, उसका एक बेटा था। बुढ़िया बहुत ही संस्कारी थी, बहुत ही नियम कर्म वाली थी, पूजा पाठ किया करती थी, हर साल कार्तिक स्नान किया करती थी और पूजा करती, पथवारी बनाती, उसकी कथा कहानी कहती, तुलसी जी सींचती, गणेश जी भगवान, माता लक्ष्मी और विष्णु भगवान की कहानी कहती। इस तरह से बुढ़िया के घर में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। अब धीरे धीरे बुढ़िया का बेटा बड़ा हो गया। बुढ़िया ने अपने बेटे के लिए उसकी जो योग्य लड़की देखकर उसकी शादी कर दी। लेकिन कहते हैं कि जिस किसी के माथे पर नहीं लिखा होता कि वह संस्कारी है। अब जो बहू घर में आ गई थी, बहू को अपनी सास का पूजा पाठ करना बिल्कुल अखरता था। वह अपनी सास को फूटी आंख नहीं सुहाती थी। लेकिन बेटा बहुत ही श्रवण कुमार था, अपनी माँ का आज्ञाकारी पुत्र था, इसलिए बहू कुछ चाह कर भी अपनी सास से नहीं कह पाती थी। बेटा ही कमाता था और घर का खर्चा बहुत अच्छे से चल रहा था। घर में किसी भी चीज़ की कमी नहीं थी, क्योंकि बुढ़िया पूजा पाठ इतना करती थी। लेकिन ये था कि किसी को देने के लिए नहीं तो लुटाने के लिए नहीं तो खाने के लिए तो बहुत ही था, लुटाने के लिए नहीं था तो। लेकिन बुढ़िया अपने हिसाब से दान पुण्य भी किया करती थी, दान धर्म किया करती, इसी कारण उसका बेटा तरक्की कर रहा था। बुढ़िया अपने बेटे से बड़ी खुश थी कि चलो उसका बेटा उसकी बात सुनता है, बहू थोड़ी बड़बड़हारी है, थोड़ी बड़बड़ा कर चुप हो जाती है, क्योंकि अगर बेटा ही साथ नहीं देगा तो बहू तो पहले सिर पर नाचेगी, इसलिए बेटा सही है तो बहू तो अपने आप ही सही रहेगी। अब धीरे धीरे समय बीता, कार्तिक का महीना आ गया। अब जो सास कहने लगी, बेटा मैं हर साल कार्तिक स्नान करती हूँ। तब उसका बेटा बोला, माँ आराम से गंगा स्नान करो। अब बुढ़िया माई हर साल कार्तिक स्नान करने लगी। अब धीरे धीरे समय बीता, घर में पोते की किलकारियाँ गूंजने लगी। अब बुढ़िया माई बड़ी खुश थी कि बेटा अपने घर परिवार का हो गया, उसका भी घर परिवार पूरा हो गया, ये अब मुझे जो अपना प्रभु भक्ति में अपना जीवन गुजारना चाहिए। अब बुढ़िया अपने बेटे से कहने लगी, बेटा मुझे हरिद्वार जाना है, मुझे जो चतुर्मास का स्नान करना है। तब वह बोला, ठीक है माँ, तुम चतुर्मास स्नान करो और जो भी तुम्हें ज़रूरत होगी मैं तुम्हें हरिद्वार छोड़ आऊँगा, तुम्हारी ज़रूरत के सब सामान ले जाऊँगा। तब वह लड़का अपनी पत्नी से कहता है कि सुनो भाग्यवान, मेरी माँ के लिए गोंद और गिरी के लड्डू बना दो, अच्छा सा घी डालना, मेरी माँ एक महीने के लिए जा रही है।
बहू ने जब यह सुना कि बुढ़िया के लिए गोंदगिरी के लड्डू बनाऊंगी, और उधर जो बहुत ही वह गरीब घर की थी, उसकी माँ कोई पूजा पाठ तो करती नहीं थी। वह सोचने लगी, सास के लिए गोंद गिर और घी के लड्डू बनाऊंगी, क्यों ना अपनी माँ के लिए बनाऊं। अब उसने आटा भूना और ऐसे ही सूखे लड्डू जिनमें कुछ नहीं था अपनी सास को बनाकर रख दिए और उनमें नमक भी मिला दिया और थोड़ी मिट्टी भी मिला दी ताकि बुढ़िया खाए ही नहीं पाए। और जो गोंदगिरी के लड्डू थे वो अपनी माँ के लिए पहुंचा दिए। गोंदगिरी के लड्डू जो बनाए, यानी जिनमें मिट्टी और नमक मिला दिया था, वे लड्डू एक डिब्बे में भरकर उसने अपनी सास को दे दिए। अब अगले दिन जो बेटा बोला, चलो माँ, मैं तुम्हें हरिद्वार छोड़ आता हूँ। दोनों माँ बेटा खुशी खुशी गंगा स्नान करने के लिए और वहीं पर चतुर्मास स्नान करने के लिए बुढ़िया चल दी, क्योंकि कार्तिक का महीना आने वाला था। और वह कहने लगी, बेटा गंगा स्नान करने से जो कार्तिक के महीने की बड़ी महिमा है, इस महीने में जो भी कार्तिक स्नान करता है उसके जो जन्म सुधर जाते हैं, उसके घर में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रहती है। बेटा बड़ा प्रसन्न हुआ कि माँ यह तो मेरे अच्छे कर्म हैं कि मैं अपने माँ को तीर्थ करवाऊं। अपनी माँ को लेकर बेटा गंगा स्नान कराने के लिए हरिद्वार ले गया। वहाँ पर जाकर बेटे ने अपनी माँ के लिए एक झोपड़ी बना दी और सब सुविधा जो भी जरूरत का सामान था अपनी माँ के लिए रख दिया और अपनी माँ से बोला, माँ एक महीने के बाद मैं तुम्हें लेने के लिए आऊँगा, तब तक तुम अपना कार्तिक स्नान करना और पूजा भक्ति भावना से करना। तब माँ बोली, जाओ बेटा खुश रहो, दूधो नहाओ पूतो फलो, ऐसा बेटा पाकर तो हर माँ धन्य हो जाती है। अब बेटा जो पड़ोसियों से कहकर कि मेरी माँ का ख्याल रखना और घर आ गया, क्योंकि घर का काम वही देखता था, अगर वह कमाएगा नहीं तो घर का खर्चा कैसे चलेगा, माँ भी यह जानती थी। इसलिए एक महीने के लिए माँ हरिद्वार में रुक गई। बुढ़िया माई हरिद्वार में रहकर कार्तिक स्नान करने लगी। अब वह सुबह चार बजे उठ जाती थी, उठकर गंगा स्नान करती, तुलसी जी सींचती और पीपल पथवारी की पूजा करती, उन्हें सींचती, कार्तिक की कहानी कहती, गणपति जी की कहानी कहती, विष्णु भगवान माता लक्ष्मी की कहानी कहती। उसके बाद अपना काम करती और जो समय बचता उसमें अपने अड़ोसी पड़ोसियों को इकट्ठा करके भगवत चर्चा किया करती थी। इससे सभी बहुत खुश थे और धीरे धीरे समय बीत रहा था। बुढ़िया माई ने देखा कि जो बहू ने लड्डू दिए थे तो वह खाने के लिए लड्डू खोलती तो देखती है कि उसमें जो लड्डू थे गोंदगिरी के लड्डू बने हुए, बड़ी आशीष देने लगी, मेरी बहू ने कितना घी डाल डाल के लड्डू बनाए हैं, क्योंकि कार्तिक भगवान की कृपा से वो गोंदगिरी के लड्डू एकदम अच्छे बन गए थे जिनमें सब मेवा पड़ी हुई थी।
अब वह दिली दिल अपने बेटा बहू को आशीष देते हुए नहीं थकती थी कि मेरे बेटा बहू कितने अच्छे से मेरा ख्याल रखते हैं। धीरे धीरे समय बीत रहा था। कार्तिक महीने के चार दिन रह गए। एक दिन बुढ़िया माई झोपड़ी में रात को बैठी हुई कीर्तन कर रही थी। तभी उसकी झोपड़ी पर जो दरवाज़ा था उस पर ज़ोर से आहट हुई। तब उसने दरवाज़ा खोलकर पूछा कि कौन है भाई? बाहर से आवाज़ आई कि बुढ़िया माई, मैं सावण हूँ। बुढ़िया माई बोली, सावण? अक हाँ बुढ़िया माई, भूख लगी है। तब बुढ़िया माई बोली, आजा बेटा, लड्डू खा ले। सावन में की तो बड़ी महिमा है। महाशिवरात्रि आती है, कावड़ लेके जाते हैं भगवान भोलेनाथ को जो जल चढ़ाया जाता है। सावन महीने की बड़ी महिमा अपरंपार है। उसने एक लड्डू दिया और जो सावन ने खा लिया और वह एक लात बुढ़िया की झोपड़ी में मार कर चला गया। अब बुढ़िया की झोपड़ी का एक सिरा जो सोने का बन गया। अब अगले दिन भादो आया। भादो ने कहा, बुढ़िया माई भूख लगी है। बुढ़िया माई बोली, कौन है? बोला, मैं भादव हूँ। अक आजा बेटा। अक भादो में तो देखो भगवान श्री कृष्ण का जन्म मनाया जाता है। भादों में कितना अच्छा लगता है, कितनी अच्छे से जन्माष्टमी आती है। तब वह बोली, हाँ बहुत अच्छा है। भादो को भी उसने एक लड्डू दिया और लड्डू देकर उसे भी जो विदा कर दिया। भादो ने भी एक लात बुढ़िया की झोपड़ी में मारी। बुढ़िया की झोपड़ी का दूसरा कोना भी सोने का हो गया। अब तीसरे बार जब तीसरी रात थी तो बुढ़िया भजन कीर्तन में थी, तो अब जो अश्विन महीना आया, अश्विन महीना आया सौज का, तो उसने भी बुढ़िया के दरवाजे को खड़खड़ाया। बुढ़िया ने कहा, कौन है? अक बूढ़ी माई मैं सोज। अक आजा बेटा, अक भूख लगी है तो ले लड्डू खा ले। उसने भी लड्डू खाया, कहने लगा, अश्विन महीना कितना पवित्र होता है। क्यों? पितृपक्ष आता है, माता के नवरात्रे आते हैं, सब बुराई पर अच्छाई की जीत होती है। अब अश्विन भी जो बुढ़िया माई की झोपड़ी में एक लात मार गया। बुढ़िया माई की झोपड़ी का तीसरा जो सिरा था वह भी सोने का हो गया। अब चौथा दिन था, आखिरी दिन था, कार्तिक का दिन था। अब चौथे दिन कार्तिक आया। कार्तिक ने भी दरवाजा खड़खड़ाया। अब बुढ़िया माई बोली, कौन है? अब बूढ़ी माई मैं हूँ कार्तिक। अब तो आजा। कार्तिक का महीना कितना पवित्र होता है। दीपावली आती है, और दशहरा आता है, कितने अच्छे से भगवान की पूजा होती है और बुराई पर अच्छाई की जीत होती है। लोगों का यह जन्म तो सुधरता ही सुधरता है कार्तिक स्नान करने से, पर लोक भी सुधर जाता है। लोगों के घरों में अन्न धन के भंडार भर जाते हैं। सब त्योहार आते हैं, धनतेरस आती है, गोवर्धन आता है और दीपावली खुशियाँ लेकर आती है। अब बुढ़िया माई ने एक लड्डू कार्तिक को दिया और कार्तिक भी जो लड्डू खाकर वहाँ से विदा हो गया और जाते टाइम उसने भी बुढ़िया की झोपड़ी में एक लात मार दी तो बुढ़िया की पूरी झोपड़ी सोने की हो गई। अब बुढ़िया का कार्तिक स्नान पूरा हो गया था। वहाँ पर बुढ़िया ने अपने ब्राह्मणों को भोजन करवाया और जो क्योंकि अन्न का ढेर लग गया था, सोने की झोपड़ी हो गई थी। बुढ़िया के मन में जितना आया उसने खूब दान पुण्य किया और उसके बेटे ने देखा कि अब एक महीना हो गया है तो मैं अपनी माँ को लेने जाऊँगा। बेटा पालकी सजाकर अपनी माँ को लेने के लिए चल दिया। जब वह हरिद्वार में नदी, गंगा नदी के किनारे पहुँचा, जहाँ अपनी माँ के लिए झोपड़ी बनाकर आया था, देखा तो वहाँ पर तो माँ की झोपड़ी है ही नहीं, वहाँ तो सोने का महल खड़ा है। अब जो उसने पड़ोसियों से पूछा कि मैं यहाँ पर अपनी माँ को छोड़कर गया था, तब वह कहने लगी, अंदर चले जाओ, तुम्हारी माँ की ही तो झोपड़ी है। अरे यह झोपड़ी थोड़ी है, मैंने तो अपनी माँ के लिए जो बल्लियों से और फूस से झोपड़ी बनाई थी। बोले, अरे तेरी माँ इतनी धार्मिक महिला है, भगवान की कृपा हुई है और उसकी झोपड़ी सोने की हो गई है। बेटा की खुशी का कोई जो पारोबार नहीं था, वह तो बहुत ही खुश था, उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। अंदर गया, अपनी माँ के पैर छुए, माँ ने आशीषों की झड़ी लगा दी। बोला, माँ एक महीना हो गया, कार्तिक स्नान पूरा हो गया, चलो अब घर चलो। वह बोली, ठीक है बेटा। जितना उन पे सोना चांदी भरा गया उतना तो उन्होंने अपने थैलों में और कट्टों में भरकर गाड़ी में लाद लिया। बाकी उन्होंने वहाँ पर रहने वाले लोगों को दिल खोल कर दान किया, जिससे कहते हैं जितना दान करो उतना ही भंडार और भरते हैं। यही बुढ़िया माई के साथ हुई। अब तो बेटा बड़े गाजे बाजे के साथ अपनी माँ को विदा करा कर ला रहा था। जब वह अपने गांव में पहुंच गया तो गाजे बाजे की आवाज़ सुनते ही बहू के तो जो कान खड़े हो गए। सोचने लगी, ऐसी बुढ़िया कौन सी तीर मार के आ रही है जो उसे गाजे बाजे से लाया जा रहा है। लोगों ने सुना तो चर्चे होने लगे, अरे बड़ी बुढ़िया तो बड़े सत की है, बड़े नियम कर्म वाली है, देखो कार्तिक भगवान ने कैसी उस पर कृपा करी है। हे राई दामोदर राव, जैसी बुढ़िया पर कृपा करी वैसी ही सब पर करना। सब लोग जो बुढ़िया का गुणगान करने लगे। जब बहू के कानों में पड़ी तो वह सोचने लगी, ऐसा बुढ़िया ने क्या कर दिया जो सब लोग बुढ़िया का बड़ा गुणगान कर रहे हैं।
एक पड़ोसन ने जाकर कहा, अरे बहू, तेरी सास आ रही है, आरती की थाल सजा ले। वह कहने लगी, सास आ रही है तो कौन सा तीर मार कर आ रही है जो आरती का थाल सजा लूं? उसने कहा कि तेरी सास सोना चांदी भर के ला रही है। अब तो बहू का आश्चर्य का ठिकाना नहीं था। ऊपरले मन से उसने जैसे तैसे थाल बनाया। जब उसका पति ने अपनी माँ की पालकी घर के दरवाजे पर रोकी तो उसने सास की अंदर से तो कुढ़ रही थी, लेकिन फिर भी उसने अपनी सास की आरती उतारी। सास ने बड़ा आशीर्वाद दिया, दूधो नहो पूतो फलो। अब तो बुढ़िया को देखकर जो मन ही मन बहू जो कुढ़ने लगी कि ऐसी बुढ़िया ने क्या किया, कहाँ से इतना सोना चांदी ले आई। बुढ़िया ने कहा कि मैं तो वहाँ कार्तिक स्नान के लिए गई थी और इस तरह कार्तिक भगवान की कृपा हुई है। अब जो बहू का मायका था वह थोड़ा गरीब था। कहते हैं हर बेटी अधिकतर अपने मायके के लिए बहुत पछती है, बेटियों का मायके से लगाव होता ही है। अब उसकी बहू ने सोचा, मेरा मायका इतना गरीब है, यह बुढ़िया कार्तिक नहाई तो इतना सोना चांदी लाई है, अगली साल मैं भी अपनी माँ को कार्तिक स्नान के लिए हरिद्वार भेजूंगी और वह भी खूब सोना चांदी लाएगी तो मेरा भी जो मायका अमीर हो जाएगा और मेरी भी वाहवाही होगी कि मैं भी अमीर घर की बेटी हूँ। यही सोचकर बहू ने जो अपनी माँ को सारी बात बताई। धीरे धीरे महीने बीते, अगली साल फिर से कार्तिक का महीना आया। अब बहू ने अपनी माँ के लिए बड़े गूंद के जो लड्डू बनाए, घी गूंद और सारी मेवा डालकर एकदम तर घी में, और डब्बा भरकर अपने पति से बोली, जाओ मेरी माँ को जो गंगा स्नान के लिए हरिद्वार छोड़ाओ, मेरी माँ कार्तिक स्नान करेगी। तब बुढ़िया के बेटे ने सोचा, कोई बात नहीं, सास भी माँ के समान होती है, धर्म पुण्य का काम है तीर्थ कराना, चलो इस बहाने यह भी तीर्थ कर लेगी तो अच्छा है। लेकिन जो बहू की सास थी उसे धर्म कर्म में बिल्कुल भी रुचि नहीं थी। वह कोई धर्म कर्म करना नहीं चाहती थी, लेकिन बेटी के जोर देने से और अमीर होने के लालच से वह जो गंगा स्नान करने के लिए तैयार हो गई थी। अब बुढ़िया का बेटा अपनी सास को लेकर नदी किनारे जो हरिद्वार गंगा किनारे पहुंच गया। वहां पर उसने जहां अपनी माँ के लिए झोपड़ी बनाई थी, ऐसी ही झोपड़ी अपनी सास के लिए बना दी और कहने लगा अपनी सास से, अक माताजी जब एक महीना हो जाएगा तो मैं तुम्हें लेने आ जाऊंगा, आप यहाँ पर रहकर गंगा स्नान कीजिए, कार्तिक के महीने का गुणगान कीजिए और कार्तिक के महीने की बड़ी महिमा है कार्तिक स्नान की, इसलिए आप यहाँ भगवत भजन कीजिए और अपना समय काटिए। और पड़ोसियों से कहकर बेटा जो था बुढ़िया का वो अपने घर आ गया।
अब वहाँ क्या था कि बुढ़िया जो थी बहू की माँ, वह कोई कार्तिक स्नान करती ही नहीं थी। मन मर्जी हुआ तो सोकर उठती, मन मर्जी हुआ बनाकर खा लेती। बेटी ने जो लड्डू दिए थे गोंदगिरी के, उन्हें खाती और मजे से सोती रहती। कोई पूजा पाठ धर्म कर्म कुछ नहीं करती थी। पड़ोसी सोचते, पहले वाली बुढ़िया आई थी, कितनी पूजा धर्म कर्म किया करती थी। सब लोग सोचते कि हम उसके पास रहकर कितना ज्ञान उनसे सीखे थे, लेकिन यह बुढ़िया तो बाहर निकलती ही नहीं है। दोपहर को उठती है तब नहाती है, लेकिन लोगों को क्या पड़ी है, कोई कभी भी करो। अब धीरे धीरे जो कार्तिक महीने के चार दिन रह गए। अब सावन आया, सावन ने दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़ा खटखटाया तो बोली, कौन है? अक मैं सावन। अक सावन है तो क्या सिर पे नाचेगा? बोला, भूख लगी है, एक लड्डू दे दो। तो वह बोली, मेरे पास नहीं है कुछ भी, भाग जाए यहाँ से, वैसे ही गिने चुने रखे हुए हैं, वैसे ही बनाने खाना पड़ रहा है यहाँ पे। उसने सावन को धमका कर भगा दिया। अब सावन ने जो एक लात मारी, उसकी झोपड़ी का एक सिरा गिर गया। अब जो भादो आया, भादो ने अगली रात फिर उसका दरवाज़ा खटखटाया। बुढ़िया सोती हुई चिल्लाई, रे कौन दुष्ट आ गया, क्यों नींद को खराब कर रहा है, कम से कम चैन से सोने तो दो। वह बोला, मैया मैं भादव हूँ। अब कौन भादव, मैं किसी भादव वादव को नहीं जानती, अपना रास्ता नाप, मुझे सोने दे। और आकर नींद में खलल डाल देते हैं। भादव बोला, मैया मैं भूखा हूँ। अब भूखा है तो फिर मैं क्या करूँ, मैंने कौन से यहाँ भंडारे चला रखे हैं। और उसने भादो को भी वहाँ से भगा दिया। अब तीसरा महीना सौज यानी अश्विन का आया। अब तीसरी रात थी। तीसरी रात आकर अश्विन ने जो दरवाज़ा खटखटाया, बुढ़िया तो जो वैसे ही खार खाए हुए बैठी थी। दरवाज़ा मारा अश्विन के मुंह पर देकर और कहने लगी, क्या है? अक मैया भूख लगी है। अक भूख लगी है तो यहाँ का मैं तुम्हारे लिए छप्पन भोग बनाकर बैठी हूँ, जो तुम्हें भोग खिलाऊंगी। अपने लिए तो मेरे से होता नहीं है, जैसे तैसे बनाती हूँ। रोज देखो कोई ना कोई रात में आकर खड़ा हो जाता है, कभी कोई फरमाइश कभी कोई फरमाइश, जैसे मैं इनके लिए यहाँ पर आकर बैठी हूँ। अब अश्विन भी चला गया और उसने भी बुढ़िया की झोपड़ी में लात मारी, बुढ़िया की झोपड़ी गिर गई। अब अगली रात कार्तिक आया। टूटी फूटी झोपड़ी में बुढ़िया कंबल ओढ़े लोट रही थी। उसे तो ठंड लग रही। कार्तिक आया, उसने दरवाज़ा खटखटाया। अब बुढ़िया को गुस्सा चढ़ा हुआ, डंडा लेकर बैठी, बोली भाग जाए यहीं से। कार्तिक तो बोल भी नहीं पाया, उससे पहले ही बोली भाग जा नहीं तो डंडे बजा दूंगी। तीन पहले आए दुष्ट मेरी जो झोपड़ी को ही गिरा कर चले गए, और अब तू और आ गया, रात को ही आना हो। जैसे तैसे जाड़े में समय काट रहे हैं, बुढ़ापे में इनको बना के रख दो। आ जाते हैं भिखमंगे कहीं से भी मांगने के लिए।
इस तरह से बुढ़िया जो डंडा लेके कार्तिक के पीछे भागी, कार्तिक तो वहां से चला गया और बुढ़िया जो गधी बन गई। कार्तिक के श्राप से बुढ़िया गधी बन गई। अब जो वह तो अपनी झोपड़ी में इधर उधर घूमने लगी। अड़ोस पड़ोस के लोगों ने देखा कि इस झोपड़ी को तो गिरी पड़ी है, इसमें तो बुढ़िया रहती थी, लेकिन बुढ़िया की जगह झोपड़ी में जो एक गधी बैठी हुई थी। अब कार्तिक का महीना समाप्त हो गया था। अब जो बेटा जो था बुढ़िया का, वह अपनी सासू माँ को लिवाने के लिए हरिद्वार आ गया। हरिद्वार आ गया और उसने पड़ोसियों से पूछा कि यहाँ मैं अपनी सासू माँ को छोड़कर गया था, वो कहीं दिखाई नहीं दे रही। पड़ोसी बोले, अरे दिखाई क्या नहीं दे रही है, तेरे सामने तो जो रैंक रही है यही तो है। वह बोला, अरे क्यों मजाक करते हो, अच्छा भला इंसान मैं छोड़कर गया हूँ और यह तो गधी है। वह कहने लगे, अरे भैया यह गधी तेरी सासू माँ है, इसने कोई भी कोई भी पूजा पाठ नहीं की। तब बेटा बोला, क्यों, मेरी सास तो कार्तिक स्नान के लिए यहाँ रुकी थी, उसे तो चातुर्मास से स्नान करना था। तब पड़ोसी कहने लगे, अरे भैया तुम्हारी सास का तो कहना ही क्या, पहले वाली जो बुढ़िया आई थी चार बजे उठकर स्नान करती थी, हम लोगों को भी जगा दिया करती थी, सबको कथा कहानी सुनाया करती, पूजा पाठ के नियम समझाया करती और कितना अच्छा ज्ञान हमें देती थी। लेकिन अब की बार जो यह बुढ़िया आई है, इससे तो पूछो ही मत, पता नहीं बारह एक बजे तक सोती है, दोपहर में स्नान करती है, मन में आया तो कर लिया, नहीं आया तो कोई बात ही नहीं है, झोपड़ी में पड़ी पड़ी सोती रहती है, ना कोई साफ सफाई ना कुछ, कितनी मलिनता के साथ रहती थी। अब जो बेचारा बेटा जो था बुढ़िया का क्या करता, अब उसने उस गधी के गले में एक रस्सा डाला और उसे लेकर चल दिया। उसे लेकर चल दिया घर पर। तो जो बहू थी वह बड़ी खुश हो रही थी, आज तो मेरी माँ आएगी। उसने जो आरती का थाल सजा लिया, मेरी माँ भी धन के जो बोरे भर भर कर लाएगी। बड़ी खुश थी सुबह से ही उसने जो छप्पन प्रकार के तो भोग बना डाले, अपनी माँ को ये खिलाऊंगी वो खिलाऊंगी, आरती की थाल सजा ली। लेकिन सोचने लगी अब तक बैंड बाजे की आवाज़ नहीं आ रही, अपने पति को बताऊंगी, मन में सोचने लगी अपनी माँ को तो बैंड बाजे से लाया था, लेकिन यह तो मेरी माँ है ना, ला रहा होगा चुपचाप, बुढ़िया का जो बेटा है माँ का बेटा है। तरह तरह की बातें सोचने लगी। जब बेटा घर पहुंचा, उसने दरवाज़ा खटखटाया तो बहू समझ गई मेरी माँ आई है। आरती का थाल लेकर दौड़ी दरवाजे की तरफ, जाकर दरवाज़ा खोला तो देखा उसका पति एक गधी को लेकर खड़ा है। तब वह गुस्से में बोली, मेरी माँ कहाँ है और मेरी माँ को तुम बैंड बाजे से क्यों नहीं लाए? मुझे भी तो अपनी जैसे तुम्हारी माँ की आरती की थी अपनी माँ की आरती करनी है।
बेटा बोला, हाँ हाँ, तो गुस्सा क्यों हो रही हो, कर लो आरती। अब कहाँ है मेरी माँ? अक ये तेरी माँ ही तो है। बोली, मजाक मत करो, तुम मेरी माँ के साथ ऐसे कैसे बोल सकते हो? हैं, मेरी माँ कोई गधी है, गधी को मेरी माँ बना रहे हो। वह बोले, मैं तो कुछ नहीं कह रहा, जैसा कर्म वैसा आगे आ रहा है, यह तुम्हारी माँ है, कोई और नहीं है। अब गधी भी रैखने लगी, अपनी भाषा में बताने लगी कि मैं ही तेरी माँ हूँ, और अपनी बेटी से जो गर्दन हिला हिला कर उसके मुंह से लगने लगी। अब बेटी उसे धुतकारने लगी, परे हट, यू कैसी गधी लेके आए हो, मेरे पीछे पड़ रही है। वह बोले, गधी नहीं है, यह तेरी माँ है। अब बेचारी करती क्या, मानना पड़ा कि होश अब उसकी माँ है। अब वह बड़ी रोने लगी कि मेरी माँ गधी कैसे बन गई। अब जो बेटा बहू और बुढ़िया ने सलाह दी अपने बेटा बहुओं को कि एक काम करो, किसी अच्छे जानकार विद्वान को बुलवाओ और उनसे पता करो कि यह गधी कैसे बन गई है समधन जी। अब बेटा ने जो वहाँ के जो पुरोहित जी थे उनको बुलवाया और उनसे बताई पूरी बात। अक पुरोहित जी, मेरी माँ गंगा स्नान करने गई थी, कार्तिक स्नान, तो मेरी माँ तो सुबह ही वहाँ पर पूजा पाठ करती थी, गंगा में स्नान करती थी, तुलसी सींचती थी और पथवारी और पीपल सींचती थी, सारा दिन भजन कीर्तन किया करती, भगवत कथा में इनका समय बीतता था। क्योंकि जैसा पड़ोसियों ने बताया था, बेटा ने सब ऐसा ही बताया। पुरोहित जी ने कहा, अच्छी बात है बेटा। तब बोले, यह मेरी सास है, यह बोली मुझे भी चातुर्मास का स्नान करना है, तो मैं अपनी सासू माँ को भी हरिद्वार गंगा स्नान के लिए छोड़कर आया था। कार्तिक का पवित्र महीना था, तो यह भी जो कर लेगी और इनका भी जो जन्म सुधर जाएगा। यही सोचकर मैं अपनी सासू माँ को छोड़कर आया था। लेकिन जब मैं लेने गया तो पड़ोसियों ने बताया कि यह गधी बन गई है, ना तो यह कार्तिक स्नान करती थी, ना ही तुलसी सींचती थी, ना ही पीपल पथवारी सींचती थी, ना ही कोई कथा कहानी कहा करती थी, बस खाती और मनमर्जी पड़ी रहती थी। जब तक मन में आया सो लिया और मन में नहीं आया तो पड़ी रही, और झोपड़ी की साफ सफाई भी नहीं करती थी, बड़ी ही मलिनता के साथ रहती थी। जब पुरोहित जी ने सारी बात सुनी और उन्होंने ध्यान लगाया तो वो कहने लगे कि हे उसकी जो बहू थी बुढ़िया की, अब बेटी तुम्हारी माँ ने जो कार्तिक भगवान का अपमान किया है, इसलिए इसको श्राप मिला है और अब यह गधी बन गई है। अब जो बेटी रोने लगी, पुरोहित जी के पैरों में पड़ गई कि हे पुरोहित जी, कोई तो ऐसा उपाय बताइए जिससे मेरी माँ अपने मनुष्य की योनि में आ जाए।
पुरोहित जी बोले, अक जब कार्तिक महीना आएगा और तुम्हारी सास स्नान करेगी तो उस स्नान से पूरा एक महीना कार्तिक का महीना इसको स्नान कराना, तब यह अपने वास्तविक रूप में आ जाएगी। बहू ने कहा, ठीक है, ऐसा ही होगा। अब एक साल का समय काफ़ी लंबा होता है। अब बहू उस गधी को अपनी माँ को आंगन में बांध देती, खाना पीना देती। बच्चे तो होते ही थोड़े नटखट हैं, जब वो रैकती शोर मचाती तो एक दो डंडा उसमें टेक देते। अब जो उसकी बेटी बहुत मना करती, ये तुम क्या करते हो, कहीं नानी को मारते हैं क्या? लेकिन बेटा तो टेक ही देते थे। अब क्या करते, बच्चे थे, अब कोई भी जानवर है बच्चे तो कर ही देते हैं। अब बुढ़िया उनको समझाती, नहीं बेटा, वो तुम्हारी नानी ऐसा नहीं करते। बुढ़िया अपने पोते पोतियों को अच्छे अच्छे संस्कार देती थी, जिससे बच्चे अपनी दादी माँ की तो जो बात मान लेते थे और अपनी दादी माँ से चिपके रहते थे। बहू को भी अब अपनी गलती का एहसास हो रहा था। वह मन ही मन सोचती, मैंने कभी भी अपनी सासू को कोई तवज्जो नहीं दी, हमेशा अपनी सास और अपनी माँ को लेकर अपनी सास के साथ पक्षपात किया, कभी उनकी कोई बात नहीं की, बात बात पर उनका अपमान किया। शायद इसी कारण भगवान ने हमें सजा दी है। बहू को गलती का एहसास हो गया। वह अपनी सासू माँ के पैर पकड़कर रोने लगी। सासू माँ ने उसे समझाया, बेटी इसमें कोई बात नहीं, तुझसे जो गलती हुई है उसका प्रायश्चित तू कर रही है। तूने अपनी गलती मान ली तो आधी सजा तो भगवान तभी माफ़ कर देते हैं जब इंसान अपनी गलती मान लेता है। और धीरे धीरे समय बीता, महीने पर महीने बीतने लगे और कार्तिक का महीना आ गया। अब कार्तिक का महीना आ गया, बुढ़िया स्नान करती और गंगा स्नान करने जाती थी बुढ़िया तो, क्योंकि वह तो कार्तिक स्नान करती थी, पूरा तुलसी सींचती, पथवारी पीपल सींचती, उनकी कहानी सुनती और जो पानी होता उसके नहाने का, उसमें से थोड़ा सा पानी लाकर वह गधी के ऊपर डाल दिया करती थी। ऐसे ही यह रोज का नियम बन गया था। आप जो बहू की सास धीरे धीरे रोज पानी उसके ऊपर डालने लगी अपने नहाने का, तो अब जो आखिरी का दिन आ गया, पूर्णमासी का दिन आ गया, तो बुढ़िया ने कहा कि मुझे जो अपना उजुमन करना है कार्तिक का, तो अपने बेटे से बोली, बेटा ग्यारह ब्राह्मणों को बुलवाओ, उन्हें भोजन करवाओ और दान दक्षिणा दो। बेटे ने कहा, माँ ठीक है, मैं अभी ब्राह्मणों को भोजन के लिए बुलाता हूँ। बेटा ने एक दिन पहले ही ब्राह्मणों को न्योता दे दिया। ब्राह्मण आए, घर में हवन कराया, पूजा पाठ हुई, कार्तिक का महात्म्य सुनाया गया और जो बुढ़िया नहाई और जो पानी था नहाने का वो गधी पर डाल दिया गया। कार्तिक का महात्म्य और कथा कहानी सुनकर और बुढ़िया के एक महीने के नहाने के पानी से नहाते हुए अब जो गधी थी वह जो बहू की माँ के असली रूप में आ गई। अब उसने जो बुढ़िया के पैर पकड़ लिए और कहने लगी कि समधन जी मुझे माफ़ कर दो, मैं तो अज्ञानी हूँ, मूर्ख हूँ, लालच के बल में गई थी। तुम तो सत के बल नहाई तो कार्तिक भगवान तुम पर प्रसन्न हुए और मैं लालच से नहाई तो मुझे यह सजा मिली। आप जो कार्तिक स्नान हम सच्चे दिल से किया करेंगे। अब तो बुढ़िया के साथ साथ बुढ़िया की बहू, बुढ़िया का बेटा और बुढ़िया की बहू की माँ सब हर साल कार्तिक स्नान करने लगे। अब बुढ़िया का गांव में भी बहुत मान सम्मान बढ़ गया। अड़ोसी पड़ोसी भी सब बुढ़िया की सलाह लेते थे। कार्तिक के समय बुढ़िया सबको कहानी सुनाया करती थी। सब लोग बुढ़िया माई की जय जयकार करते कि ऐसी बुढ़िया माई हमारे घर घरों के आसपास है तो अपने आप ही हमारे बच्चे अच्छे संस्कार पाएंगे। अब जो सब कार्तिक मिलकर स्नान करते, गांव गली के सब लोग जो बुढ़िया की देखा देखी कार्तिक स्नान करने लगे। कार्तिक की महिमा अपरंपार है। हे कार्तिक भगवान, हे दामोदर राव, हे विष्णु भगवान, हे माता लक्ष्मी, जैसी कार्तिक मैया, तुलसी मैया, जैसी बहू की सास को आई वैसी सब किसी को आई हो, जैसी बहू की माँ को आई वैसी किसी को मत आइयो। जो यह कहानी कह रहे हैं और जो यह कहानी सुन रहे हैं उनकी सभी मनोकामना पूरी करना, उनके घर में अन्न धन के भंडार बनाए रखना। दोस्तों, अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और कमेंट्स करके हमें बताएं आपको यह कहानी कैसी लगी। राधे राधे।